आज जानकारी प्राप्त करेंगे उत्तर प्रदेश के mirzapur में स्थित vindhyachal mandir के विषय में। भगवती विंध्यवासिनी आद्य महाशक्ति है। विंध्यवासिनी माता विंध्याचल पर्वत व गंगा नदी के तट पर विराजमान है। विंध्यवासिनी मंदिर देश के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है, जो एक परिपूर्ण शक्तिपीठ है। उत्तर प्रदेश के mirzapur जनपद में स्थित माता विंध्यवासिनी की यह मंदिर विंध्याचल शक्तिपीठ के नाम से भी प्रसिद्ध है। शास्त्रों में इस मंदिर का उल्लेख मिलता है कि आदि शक्ति देवी कहीं भी पूर्ण रूप में विराजमान नहीं है। vindhyachal dham ही ऐसा स्थान है जहां देवी के पूरे विग्रह के दर्शन होते हैं। मान्यता है कि मां की आरती का दर्शन लाभ लेने वालों को एक हजार अश्वमेध यज्ञ का पुण्य मिलता है। मां विंध्यवासिनी के इस धाम में मां चार अलग अलग रूपों में दर्शन देती है। धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष प्रदान करने वाली मां विंध्यवासिनी की चार आरतियां होती है। प्रातःकाल जहां मां का बाल्यावस्था में होती है तो वहीं दोपहर में मां के युवा रूप की आरती होती है। सायंकाल मां प्रौढ़ावस्था में दर्शन देती है तो रात्रि की शयन आरती मां के वृद्ध स्वरूप की होती है। मां की इन चार आरतियों को विद्वान लोग मानव जीवन की चार अवस्थाओं से जुड़ा मानते हैं। ये अवस्थाएं हैं जागृत, सुषुप्ता, स्वप्न तथा तुरीया अवस्था। सबसे खास बात यह है कि यहाँ तीन किलोमीटर के दायरे में तीन प्रमुख देवियां विराजमान हैं। तीनों देवियों के दर्शन किए बिना विंध्याचल की यात्रा अधूरी मानी जाती है। सबसे मध्य में माँ विंध्यवासिनी, काली खोह पहाड़ी पर महाकाली तथा अष्टभुजा पहाड़ी पर अष्टभुजी देवी विराजमान है। विंध्य पर्वत पर विराजमान यहाँ का त्रिकोण जैसा शक्तिपीठ स्थल पूरे ब्रह्मांड में कहीं नहीं है। यहाँ पर माँ अष्टभुजा, काली और माँ विंध्यवासिनी देवी क्रमशः महासरस्वती, महाकाली और महालक्ष्मी के रूप में विराजमान है। नवरात्र के दिनों में देश के कोने कोने से लाखों श्रद्धालु यहाँ आते हैं। रुद्रयामल के अनुसार यहीं पर सती का पृष्ठभाग का निपात हुआ था। पुराणों में विंध्याचल को शक्तिपीठ, सिद्धपीठ, मणिद्वीप भी कहा गया है। कहा गया है कि एक बार वशिष्ठ मुनि ने पूरे ब्रह्मांड का भ्रमण करने वाले नारद जी से पृथ्वी पर सबसे उत्तम क्षेत्र के विषय में जिज्ञासा प्रकट की तो नारद जी ने इस ब्रह्मांड में विंध्य क्षेत्र को ही सर्वोत्कृष्ट बताया। देवी भागवत पुराण में उल्लेख मिलता है कि माता पार्वती ने इसी भूमि पर अन्न, जल व पत्ता त्याग कर भगवान शिव को पाने के लिए जप किया था। ऐसी मान्यता है कि सृष्टि आरंभ होने से पूर्व और प्रलय के बाद भी इस क्षेत्र का अस्तित्व कभी समाप्त नहीं हो सकता। शिव पुराण में माँ विंध्यवासिनी को सती माना गया है तो श्रीमद् भागवत में नंदजा देवी कहा गया है। शास्त्रों में माँ विंध्यवासिनी के ऐतिहासिक महात्म्य का अलग अलग वर्णन मिलता है। माँ के अन्य नाम कृष्णानुजा तथा वन दुर्गा भी शास्त्रों में वर्णित है। तो ये थी vindhyachal mandir के विषय में कुछ रोचक जानकारी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आगे भी आपको ऐसी जानकारी मिलती रहे। फिर मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।